नमस्कार, मैं दिनेश कपूर। 19 जनवरी 1990 की रात को कश्मीरी पंडितों का कश्मीर से पलायन स्वतंत्र और लोकतांत्रिक भारत की एक ऐसा दुखद तथ्य है जिसे भुलाया नहीं जा सकता। फिर भी 32 वर्षों तक किसी ने इसका संज्ञान नहीं लिया, कुछ नहीं किया। क्यों? कश्मीरी पंडितों का ये पलायन कल्मिनेशन था, समापन था उससे पहले की दो तीन साल की राजनीतिक घटनाओं का। इसमें यूपीए, बीजेपी और गवर्नर श्री Jagmohan जी का क्या रोल था? क्यों रेडिकल मुस्लिम्स नरम स्वभाव वाले शांतिप्रिय कश्मीरी हिंदुओं पर उस रात टूट पड़े? क्यों उन्हें रातों रात कश्मीर से भागना पड़ा? इस एक्सोडस, पलायन, निष्क्रमण को लेकर क्यों नहीं किसी भी सबसीक्वेंट सरकार ने इसका संज्ञान लेकर इस पर कोई कार्रवाई की? न उन्हें फिर से बसाने की कोशिश, न उनके अपराधियों को सजा देने की। आज मैं इस पर खुलकर बात करूंगा, वो मगरमच्छी आंसू बहाने वालों पर भी और निष्क्रिय रही सरकारों पर भी। इसका सबसे सटीक, आंखों देखा ही नहीं अपने सामने होता विवरण Jagmohan जी की किताब द फ्रोजन टर्बुलेंस में लिखित है। उस 19 जनवरी के दिन वे गवर्नर बनने की प्रक्रिया में जम्मू पहुंचे थे। 21 जनवरी को उन्होंने कार्यभार संभाला, पर तब तक ये घिनौनी दुर्घटना हो चुकी थी। इसे रोकने की, केंद्रीय सरकार को आगाह करने की उनकी तमाम कोशिशों का जिक्र उन्होंने अपनी पुस्तक में किया है। फिर गवर्नर बनने के बाद की अपनी असहायता को भांपकर उस भावना को भी उन्होंने लिखा है। इस घटना की प्रक्रिया, इसका बीज कब पड़ा और उसके बाद क्या-क्या हुआ, उन सब का ऑथेंटिक विवरण उनके किताब में है। तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी को लिखे पत्र में उन्होंने स्पष्ट शब्दों में लिखा है कि आप और आपके फारूक अब्दुल्ला जैसे मित्र देश के सामने कश्मीर को गलत ढंग से पेश कर रहे हैं। मणिशंकर अय्यर भी कई पत्र पत्रिकाओं में जहर भरे लेख लिख रहे हैं। 1988 से मैं आपको कश्मीर की बिगड़ती स्थिति के बारे में वार्निंग सिग्नल भेज रहा हूं, लेकिन आपके आसपास जो ताकत दिखाने वाले लोग हैं उनके पास ना तो समय है, ना इच्छा और न वो दृष्टि जो इन खतरों को भांप सके। संक्षेप में ये कि Jagmohan जी ने अगस्त 1988 और अप्रैल उन्नीस सौ उनानवे, 1988 और 1989 के बीच बार-बार केंद्र की सरकार को आगाह करने की कोशिश की कि सीमा पार से असले भरी मात्रा में आ रहे हैं, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। उनके अनुसार कश्मीर में 19 जनवरी 1990 को गवर्नर रूल स्थापित करने से पहले ही मानसिक रूप से हथियार डाले जा चुके थे। यहां तक कि 8 दिसंबर उन्नीस सौ उनानवे को, 1989 को डॉक्टर रूबिया सैयद के अपहरण से पहले ही आतंक का साया अपनी पूरी तीव्रता के साथ राज्य में फैल चुका था। पिछले 11 महीनों में 1600 आतंकी घटनाएं हो चुकी थी। उनमें इक्यावन बॉम्ब ब्लास्ट हुए थे। 1 जनवरी से 19 जनवरी 1990 के दौरान 319 आतंकी उपद्रव की सशस्त्र हमले, 114 बॉम्ब ब्लास्ट, 112 आगजनी की और बहत्तर भीड़ हिंसा की घटनाएँ हो चुकी थी। मॉब वायलेंस ये किसी भी सरकार को चौंकाने और सतर्क करने के लिए काफी थी। सच्चाई यह है कि 19 जनवरी 1990 के दिन कश्मीरी पंडितों के पलायन से बहुत बहुत पहले सभी लोगों के दिमाग में ये बात घर चुकी थी कि कश्मीर अब पाकिस्तान का हिस्सा बनने वाला है, आतंकी कश्मीर पर राज्य कर रहे थे। Jagmohan जी के अनुसार पिछले दो सालों में वे केंद्र को कई बार चेतावनी दे चुके थे कि इन घटनाओं को नकारने का मतलब भयानक होगा, लेकिन उनकी नहीं सुनी गई। उन्होंने 21 जनवरी को कश्मीर में ऑफिस संभाला, तब तक कश्मीर में हिंदू पंडितों का नरसंहार हो चुका था। राजीव गांधी को अगस्त सितंबर 1986 में लिखे एक पत्र में उन्होंने लिखा था कि आर्टिकल 370 कुछ नहीं सिवाय पैरासाइट्स को, यानी वो लोग जो दूसरों की धरती और खाने पर पलते हैं, उन्हें पाले जाने का एक जरिया है। चलिए देखते हैं कि सच क्या है और film में क्या दर्शाया गया है। मेरी दृष्टि में जो नरसंहार हुआ और जो दिखाया गया वो उतना नहीं दिखाया गया जितना वास्तव में हुआ था, लेकिन फिर भी वो दिल दहला देने के लिए काफी है। डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री दावा कर रहे हैं कि उन्होंने एक एक परिवार या व्यक्ति से बात की जो इस नरसंहार से प्रभावित हुए थे, पर जो दिखाया गया है उसमें कुछ ही परिवार और उनके लोगों का दर्द है जो दिल हिलाने के लिए काफी है। गंजू एक टेलीकॉम इंजीनियर थे जिनका कत्ल करने कुछ आतंकी उनके घर तक पहुँच गए। उनकी पत्नी ने खिड़की से उनके पीछे आते हत्यारों को भांप लिया था, सो गंजू ऊपर गोदाम में रखे एक चावल के ड्रम में छिप गए। लेकिन उनके ही कुछ पड़ोसियों ने उन आतंकियों को इशारे से उनके छुपने का ठिकाना बता दिया और उन्होंने उन्हें गोलियों से छलनी कर दिया। फिर उनके खून से सने चावलों को लेकर उन हत्यारों ने गंजू के परिवार से कहा कि इन्हें पकाकर खाने में उन्हें बहुत स्वाद आएगा। ये कहकर वे चले गए और फिर वापस नहीं आए। लेकिन film के अनुसार उन्हें दो बार फिर उस परिवार से इंटरैक्ट करते दिखाया गया है। प्रेमी एक कवि और दार्शनिक थे। उन्हें और उनके पुत्र वीरेंद्र कौल को धोखे से आतताइयों ने परिवार से दूर ले जाकर उनके जिस्म और माथे को जहाँ में तिलक लगाते थे खोद खोद कर तड़पा तड़पा कर मार डाला, जिसका जिक्र नहीं किया गया। ये वो परिवार था जिनके घर से कुरान की प्रति मिली थी। इसी तरह girija Tikkoo जो एक स्कूल में लैब असिस्टेंट थी, उन्हें बुरी तरह रेप करके और बेरहमी से मार डाला गया। निर्भय रेप से भी ज्यादा दर्दनाक हादसा था। उसका शव भी सड़क किनारे बुरी हालत में मिला था। ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट्स और सेकुलर मीडिया में इसका कहीं जिक्र नहीं हुआ। उसके शरीर को बीच में से एक आरे द्वारा चीर दिया गया था, पर कोई हो हल्ला नहीं मचा। 25 और 26 जनवरी के बीच वाली रात को 23 कश्मीरी पंडितों को पॉइंट ब्लैंक रेंज से गोली मारकर हत्या कर दी गई। इसका उद्देश्य 26 जनवरी मनाती भारतीय सरकार को अंगूठा दिखाना था। ये वो लोग थे जिन्होंने 19 जनवरी के नरसंहार के बावजूद अपना घर नहीं छोड़ा था। ये शब कद्र की मुकद्दस रात थी।
मरने वाले चार पंडित परिवार के 24 सदस्यों में से 23 सदस्य थे जो अपने ही खून के नालों में सने पड़े थे। उनमें बद्रीनाथ का एक 14 साल का लड़का जिसका नाम विनोद और आशु था, किस्मत से बच गया था। इनमें वो अभागे पाँच अतिथि भी थे जो जम्मू से अपने दोस्तों, रिश्तेदारों से मिलने आए हुए थे। सब बेरहमी से कत्ल कर दिए गए, उनके मंदिर भी जला दिए गए। बहुत सारे कश्मीरी पंडित तड़पा तड़पा कर मार डाले गए, उनकी स्त्रियों के साथ निर्मम बलात्कार किए गए। ये सब 19 जनवरी 1990 से पहले और उसके बाद भी होते रहे। उस रात घाटी के सारे रास्ते बंद थे। वहां कश्मीरी मुसलमान भूखे भेड़ियों की तरह उपद्रव करने पर तुले थे। एक कश्मीरी पंडित मोना राजदान ने बताया कि वे सब नफरत भरे नारे लगा रहे थे। वो कह रहे थे कि सब पंडित या तो मुसलमान बन जाएं या उनके मर्द कश्मीर छोड़ दें और अपनी औरतें वहीं छोड़ दें या मरने के लिए तैयार रहें। मोना भागने में कामयाब रही, पर उसने बताया कि पचास हजार से अधिक लोग शरणार्थी कैंप्स में भूख, गंदे वातावरण और सांप बिच्छुओं के काटने से मर गए। जम्मू के एक कैंप में पच्चीस हजार से अधिक पंडित हिटलर के कंसंट्रेशन कैंप जैसे बदतर हालातों में रहे। क्या सरकारों की ये क्रूरता उन आतंकियों से कम है जिन्होंने पंडितों का कत्ल और पलायन करवा दिया? हजारों मुस्लिम कश्मीर की 1100 मस्जिदों और सड़कों पर से चिल्ला रहे थे, रालिब सालिब या गालिब, यानी convert to Islam, leave the place और पैरिश। इस्लाम कबूल कर लो, कश्मीर छोड़ दो या मर जाओ। जालिमों, ओ काफिरों, कश्मीर हमारा छोड़ दो। कश्मीर में अगर रहना है अल्लाह अकबर कहना होगा। ला शर्किया ला गरबिया इस्लामिया इस्लामिया, यानी from east to west there will be only Islam. Kashmir बनेगा पाकिस्तान। पाकिस्तान से क्या रिश्ता? ला इलाहा इल्लल्लाह। कश्मीर बनाओ पाकिस्तान, बटाओ वराए बटनियाओ सान। We will turn Kashmir into Pakistan along with the Kashmiri Pandit women but not their men. Death to India and death to kafirs. इसी तरह जेकेएलएफ लीडर बिट्टा कराटे, जिसे फारूक अहमद दर भी कहा जाता था, ने इंडिया टुडे के इंटरव्यू में माना कि उसने 20 कश्मीरी पंडितों की बेरहम हत्या की थी और यासीन मलिक, जिसने चार एयरफोर्स ऑफिसर्स को निर्ममता से गोलियाँ दाग कर मार दिया था, इन दोनों की मामूली सी सजा का जिक्र नहीं किया। कोर्ट ने माना था कि वे मौत की सजा के हकदार हैं, पर उन पर ढंग से सबूत इकट्ठे नहीं किए गए और इसलिए कुछ सालों की सजा के बाद वे दोनों छूट गए। यासीन की तो वो 2006 में खींची फोटो भी है जिसे film में दिखाया नहीं गया, जिसमें तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह उससे हाथ मिलाते मुस्कुराते खड़े हैं। Film में जो शब्द Pallavi Jossshi ने कहे वे वही हैं जो जेएनयू की प्रोफेसर निवेदिता मेनन और बरखा दत्त ने वास्तव में अपनी स्पीचेस में कहे थे। कन्हैया कुमार ने जो जहर उगला उसके शब्द भी दोहराए गए हैं। अब सुना है बिट्टा और यासीन, इन दोनों के ऊपर केस चलेगा और शायद उन्हें सजा मिलेगी और शायद इस तरह थोड़ी तकलीफ कम होगी उनके जो अपने चले गए थे उनकी मौत की। सवाल यह है कि कब इस देश को ऐसी गंदी राजनीति से मुक्ति मिलेगी जो अपने स्वार्थ के लिए देश का हित भी कुर्बान कर देती है। ये एक सत्य है कि बीजेपी को भारी बहुमत इस तथ्य से भी मिला है कि कोई भी सरकार अपनी पार्टी और राज्य कायम रहे, ये सोचकर इस देश में गज़वे हिंद लागू होने देगी, लेकिन हिंदुओं की रक्षा बीजेपी करेगी। हो सकता है महंगाई और नौकरियां और ऐसे ही कुछ मुद्दे हैं जिसे बीजेपी पूरी तरह नहीं सुलझा पा रही है, लेकिन कोई भी और सरकार कहाँ सुलझा पा रही थी? किसी भी सरकार के शा-, शासन में क्या सबको नौकरी मिल गई थी, क्या महंगाई कम हो गई थी, क्या पेट्रोल और डीजल के दाम कम हो गए थे? सब एक, एक ही जैसे थे। लेकिन बीजेपी दिखती है कि वो कुछ काम कर रही है, और उसके अलावा ये एक, चाहे इसको इलेक्शन प्लॉय कह दो या तथ्य समझ लो, कि उससे हिंदू ये सुरक्षित महसूस कर रहे हैं कि अगर कोई पार्टी इस देश को गज़वा हिंद बनने से रोक सकती है तो वो शायद बीजेपी है। वो शायद हिंदुस्तान में आतंकियों का राज नहीं होने देगी। जय हिंद।